बिहार में पंचाय चुनाव को लेकर बड़ी अपडेट सामने आई है कोरोना के कारण स्थगित में चुनाव को दोबारा से करवानी की तैयारी हो रही है इसी क्रम में अब लंबे इंतजार के बाद पंचाय चुनाव की संभावित तारीख जारी कर दी गई है राज़नलवा चुनायो की तरफ से साजह की गई जानकारी के रुसार पंचाय चुनावी प्रक्रिया का आयोजन 3 अगस्त से हो सकता है ऐसी संभावना जटाई जारी है कि 3 अगस्त को पहले चरन में एक प्रपत्र पाच में सूचना के प्रकाशन के साथ चुनावी प्रक्रिया का शुभारम होने की संभावना है जोसकी बाद मतदान 27 अगस्त से शुरू हो सकते हैं इसके साथ ही अंतिम चरन के चुनाव का आयोजन 31 अक्टूबर से होने की संभावना जटाई जारी है सबी 10 शर्णों में होने वाले मतदान की गिंती 3 दिनों के अंदर ही कराई जा सकती है हाला कि इन सब के बीच नर्वाचन आयोग ने 3 अगस्त को चुनाव प्रक्रिया शुरू करने को लेकर किसी भी कारिक्रम निर्धारन से इंकार कर दिया है इसके साथ ही आपको बता दे कि नर्वाचन आयोग ने चुनाव को लेकर फैसला लिया कि इस बार EVM के साथ बैलेट पेपर से भी चुनाव करा सकते हैं निर्वाचन आयोग ने कहाए कि अगर परियाप्त EVM की विवस्तान नहीं होती है तो पंचायत के 6 पदों में से पंच और सरपंच के चुनाव बैलेट पेपर से कराए जा सकते हैं राजन निर्वाचन आयोग ने चुनाव आयोग को लेकर पहले ही EVM के स्तमाल को लेकर एलान कर दिया था वहीं इन सब के बीच अब पंचायत चुनाव के लिए बैलेट पेपर के स्तमाल की तयारी भी शिरू हो गई है क्योंकि राजन निर्वाचन आयोग चार पद मुख्या जिला परिसद वार सदस्य पंचायत समीती सदस्य का चुनाव इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन से करवाने और दो पद पंच और सरपंच का चुनाव बैलेट पेपर करवाने पर विचार कर रहा है आपकी जानकारे के लिए आपको बता दे पंचायत चुनाव के आयोजन को लेकर हाल ही में निर्वाचन आयोग ने बैठक का आयोजन करवाय था जिसकी बाद से ही अगस्त महीने से चुनावी तयारियों को शुरू करने पर सहमती बनी है इसके साथ ही अगर हम संभावित तारीक को देखे तो 3 अगस्त को सूचना जारी करने की योजना है 27 अगस्त को मतदान की संभावना है 39 और 30 अगस्त को मतदान की संभावना है वहीं दूसरे चरण में 6 अगस्त को सूचना जारी की जा सकती है 31 अगस्त को मतदान, मही 2 और 3 सितंबर को मतगरना की जा सकती है तीसरे चरन की बात करें तो 16 अगस्त को सूचना जारी 10 सितंबर को मतदान, 12 और 13 सितंबर को मतगरना हो सकती है मही 24 चरन में 20 अगस्त को सूचना जारी 14 सितंबर को मतदान, 16 और 17 सितंबर को मतदाना हो सकती है इसके साथ ही पाचवे चरन के शिरवात के तहट 1 सितंबर को सूचना जारी, 24 सितंबर को मतदान और 26 और 27 सितंबर को मतदाना की संभावित तारीख तैगी गई है इसके साथ ही छटे चरन में 7 सितंबर को सूचना जारी, 30 सितंबर को मतदान, वही 2 और 3 ओक्टूबर को मतदान हो सकती है मही 7 चरन में 13 सितंबर को सूचना जारी, 8 ओक्टूबर को मतदान, मही 10 और 11 ओक्टूबर को मतदान की संभावना जताई गई है 8 वे चरन की बात करें तो 24 सितंबर को सूचना जारी 18 ओक्टूबर को मतगनना होगी वही नोवे चरण के तहट 29 सितंबर को सूचना जाली होगी, 22 ओक्टूबर को मतदान होगी और 24 और 25 ओक्टूबर को न जारी करके 31 ओक्टूबर को मतदान वही 2 और 3 नवंबर को मतदान हो सकती है हाला कि चुनाव की पूरी जानकारी फिलहाल राजुनिर्वाचुनायोग ने साजा नहीं की गई है राजुनिर्वाचुनायोग ने जो जानकारी साजा की है उसके तहत ये सिर्फ संभावे तारीक है जिसे चुनावी प्रोकरिया शुरू हो सकती है हाला कि इस पर अभी भी अंतिम मुहर लगना बाकी है इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए रहनेवाद